हाय दोस्तों, मैं दीपक सर आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैं आप सभी के लिए VVI physics guess short questions and answer लेकर आ गया हूं आप सभी के लिए CLASS-12 के लिए। ये वीडियो का पार्ट नंबर हमारा 7 है, ठीक है। यदि पार्ट 1 2 3 4 5 6 नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल पर विजिट करके प्लेलिस्ट में जाकर अच्छी तरह से देख सकते हैं, ठीक है। ये फॉर एग्जाम 2021 के लिए है, बहुत ही VVI question है, ठीक है। इसको आप अच्छी तरह से तैयारी कर लेंगे तो हमें आशा है कि आप 100% मार्क्स स्कोर कर पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए क्वेश्चन बोला जा रहा है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, इसके प्रमुख शर्तों को लिखें। तो यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक हो जाए तो प्रकाश का उसी माध्यम में आंतरिक परावर्तन हो जाता है, ठीक है। इसे ही पूर्ण आंतरिक परावर्तन कोण, इसे ही पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं, ठीक है। जैसे ये देखिए, जैसे में क्या बताया गया है, जैसे बताया गया कि हीरे की चमक, ठीक है। शर्त इसके है, इसके शर्त भी लिखना था, प्रकाश को सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर चलना चाहिए, ये इसका पहला शर्त है। दूसरा शर्त क्या बोला जा रहा है कि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होना चाहिए, ये हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोर का परमाणु मॉडल को लिखें। सन 1913 ईस्वी में नील्स बोर नामक वैज्ञानिक, नील्स बोर नाम के एक, एक वैज्ञानिक और रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड के नाम के, रदरफोर्ड नाम के एक वैज्ञानिक, एक वैज्ञानिक ने परमाणु का मॉडल तैयार किया, एक परमाणु का मॉडल तैयार किया। मतलब कि 1913 में नील्स बोर नाम के वैज्ञानिक और रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने एक मॉडल तैयार किया, ठीक है। परमाणु के केंद्रीय भाग में, ठीक है, परमाणु के केंद्रीय भाग में को नाभिक कहा जाता है, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं और परमाणु के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। मतलब कहने का मतलब कि 1913 में नील्स बोर नाम के वैज्ञानिक ने और एक रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने एक परमाणु मॉडल तैयार किया, ठीक है ना, एक मॉडल तैयार किया जिसको परमाणु मॉडल कहा गया है, ठीक है। और उसमें बताया गया है, उन लोगों के द्वारा बताया, उन उसमें बताया गया है, क्या बताया गया है कि उसके परमाणु के केंद्रीय भाग को नाभिक कहा जाता है, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं और उसके चारों ओर चक्कर इलेक्ट्रॉन लगाते रहते हैं, ठीक है। जैसे देखिए इस तरह से चक्कर लगाते रहते हैं, इस पे इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, इस पे, इस सब पर, ये सभी कक्षक में इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं, राइट। ये के एल एम एन ये सब क्या है, कक्षक है, ठीक है ना। ये प्रथम सेल है, ये द्वितीय, ये तृतीय, ये चतुर्थ, इस तरह से आगे बढ़ता है। प्रत्येक कक्षक में इलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वायर रहते हैं, राइट। ये आपको पता होनी चाहिए।
अगला क्वेश्चन देखिए कि जूल के नियम को लिखिए, यह किसका मात्रक है? जूल के नियम। प्रथम नियम, यदि किसी चालक में भिन्न भिन्न प्रबलता वाला धारा को एक नियत समय तक प्रवाहित किया जाता है तो चालक में उत्पन्न ऊष्मा एच उसमें बहने वाली धारा आई के वर्ग के व्युत्क्रमानु अनुक्रमानुपाती होती है, अर्थात एच समानुपाती आई स्क्वायर। द्वितीय नियम कहा जा रहा है कि यदि एक ही प्रबलता की धारा एक नियत समय तक भिन्न भिन्न प्रतिरोधों के चालकों में प्रवाहित करते हैं तो चालक में उत्पन्न ऊष्मा एच चालक के प्रतिरोध आर के अनुक्रमानुपाती होती है, अर्थात एच समानुपाती आर. तृतीय नियम बोला जा रहा है कि यदि किसी चालक के चालक में एक ही प्रबलता की धारा भिन्न भिन्न समय तक प्रवाहित होती है तो चालक में उत्पन्न ऊष्मा एच समय एच समय टी के अनुक्रमानुपाती होते हैं, अर्थात एच समानुपाती टी। यह कार्य और ऊर्जा का मात एसआई मात्रक होता है। मतलब जूल किसका मात्रक होता है? तो कार्य और एसआई कार्य और ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल होता है, आपको पता होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न। तो अब देखिए दोस्तों ओस्टेड का प्रयोग सन 1820 में एक ओस्टेड ने एक ओस्टेड ने ओस्टेड ने एक छोड़ी हटाइए, यहाँ पे सन 1820 में ओस्टेड ने प्रयोग किया। यह प्रयोग उन्होंने चालक तार में धारा प्रवाहित होने होने पर क्या होता है यह अध्ययन के उद्देश्य से, मतलब यह जानने के उद्देश्य से किया था। ठीक है, जब किसी चालक तार ए बी में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो चुंबकीय सुई विक्षेपित हो जाती है। जब धारा का मान अधिक बढ़ाया बढ़ाया जाता है, ठीक है, अधिक बढ़ाया जाता है तो क्या होता है, ये अधिक बढ़ाया जाता है तो चुंबकीय सुई अधिक विक्षेपित होता है। ठीक है ना, इसमें यदि धारा अधिक बढ़ जाता है तो ये विक्षे ये चुंबकीय सुई है ये अधिक विक्षेपित हो जाता है, राइट। परिनालिका क्या है, तो यदि किसी कांच या गत्ते के बेलनाकार छड़ के ऊपर तांबे के तार को कुछ निश्चित दूरी पर अलग अलग करके सर्किल रूप से सर्किल रूप में लपटा रहता है, चाहे लपटा जाता है, इसी प्रकार के व्यवस्था को परिनालिका कहते हैं। देखिए ये परिनालिका का चित्र है। चलिए बोर के सिद्धांत के कमियों को लिखिए और उल्लेख करिए। ठीक है, तो देखिए इसमें क्या कहा गया है आंसर में, देखिए बोर के परमाणु सिद्धांत की कमियां इस प्रकार हैं। नंबर एक, इस सिद्धांत द्वारा एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु या अपने आयन के एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु या आयन के रेखीय स्पेक्ट्रम की व्यवस्था की व्यवस्था की जाती है। ठीक है, परंतु वे परमाणु जिसमें जिसमें अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके रेखीय स्पेक्ट्रम की व्यवस्था नहीं की जा सकती है। इसकी व्याख्या बोर ने बोर के सिद्धांत से नहीं की जा सकती है। ये हो गया इसका कमी। आइसोटोप के का उपयोग लिखना, आइसोटोप का या समस्थानिक का उपयोग इस प्रकार है। नंबर एक, इसका प्रयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। इसका प्रयोग पुरानी जीव जीवात्मक की आयु की पता लगाने में किया जाता है। इसका प्रयोग शरीर में ट्यूमर को पता लगाने में किया जाता है। ये हो गया इसका उपयोग। अब है रेडियो एक्टिविटी से आप क्या समझते हैं? किसी पदार्थ से स्वतः किरण उत्सर्जित होने की घटना को क्या बोलते हैं? रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। तथा विकिरण उत्सर्जित करने वाले पदार्थ रेडियो एक्टिविटी रेडियो एक्टिव पदार्थ कहलाते हैं, रेडियो एक्टिव पदार्थ कहलाते हैं। अर्ध आयु क्या होता है? किसी रेडियो एक्टिविटी पदार्थ की अर्ध आयु वह समय है जिसमें उसके परमाणुओं की संख्या विघटन या क्षय के कारण घटकर प्रारंभिक मान की मान की आधी हो जाती है, उसी को क्या कहते हैं? अर्धायु। आगे बोला जा रहा है औसत आयु से आप क्या समझते हैं? सभी नाभिकों के आयु को औसत औसत के रेडियो एक्टिव पदार्थ की मध्य आयु या औसत आयु कहते हैं। इसे टर्क द्वारा सूचित किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टर से आप क्या समझते हैं? इसका उपयोग लिखें। नाभिकीय रिएक्टर एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें नाभिकीय चयन रिएक्टर की नियंत्रित किया जाता है। इसका सबसे बड़ा उपयोग विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। सामान्यतः सभी न्यूक्लियर रिएक्टर नाभिकीय संलयन नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है। संलयन होता है, संलयन होगा यहाँ पे, संलयन पर आधारित होता है, राइट। जिससे ईंधन के रूप में यूरेनियम का उपयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बोल रहा है नैज अर्धचालक और बाह्य अर्धचालक में अंतर। नैज अर्धचालक और बाह्य अर्धचालक में अंतर इस प्रकार है। इसमें इलेक्ट्रॉनों तथा छिद्रों का घनत्व समान होता है। इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या संयोजकता बैंड छिद्रों की संख्या के बराबर होता है। इसकी विद्युत चालकता कम होती है, इसकी विद्युत चालकता अधिक होती है। ये हो गया इसका अंतर। आगे बोला प्रेरित प्रेरण प्रतिघात क्या है, इसका ऐसा मात्रक। यह एक शुद्ध प्रेरित परिपथ में धारा को वैसे ही नियंत्रित करता है जैसे प्रतिरोध एक शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ में प्रेरकीय प्रतिघात प्रेरकत्व एवं धारा के आवृत्ति के अनुक्रमानुपाती होता है। इसका एसआई मात्रक क्या होता है? ओम होता है। धारिता प्रतिघात क्या है? इसका एसआई मात्रक। विद्युत प्रणालियों तथा इलेक्ट्रॉनिक प्रणालियों में किसी अव्यय द्वारा धारा अथवा वोल्टता के परिवर्तन के पर विरोध को उस अव्यय की धारिता प्रतिघात कहते हैं। इसका एसआई मात्रक भी ओम ही होता है। प्रतिबाधा क्या है? इसका एसआई मात्रक प्रत्यावर्ती धारा के मार्ग में प्रतिरोध, प्रेरक कुंडली और संधारित्र में तीनों या किन्हीं दो के द्वारा डाले गए अवरोध को प्रतिबाधा कहते हैं। इसका ऐसे मात्रक भी ओम ही होता है। सौर सेल क्या होता है? वह युक्ति जो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है उसे सौर सेल कहते हैं। सौर सेलों के समूह को क्या सौर पैनल बोला जाता है। इसका उपयोग सड़कों को प्रकाशित करने में, जल को, जल पंप को चलाने में किया जाता है। ठीक है। पीएन जंक्शन क्या होता है? इस डायोड के रूप में इसके डायोड को परिभाषित करें। पीएन संधि डायोड, जब एक पीएन पी टाइप के अर्धचालक के क्रिस्टल के टुकड़े को एन टाइप के अर्धचालक के टुकड़े के संपर्क में लाया जाता है, अर्थात दोनों को जोड़ा जाता है, इनकी परिसीमा को अर्थात दोनों crystal P type and N type मिलते हैं, इसे ही पीएन संधि कहते हैं। जेनर डायोड एक जेनर डायोड यानी डायोड के बारे में अब देखिए, जेनर डायोड एक प्रकार का डायोड है जो एक साधारण डायोड की तरह बिजली को आ, आगे की दिशा में बहने की अनुमति नहीं देता है, परंतु यदि वोल्टता वोल्टेज का मान इसके ब्रेकडाउन वोल्टेज से ज़्यादा हो जाता है तो यह धारा को वोल्टी उल्टी दिशा में उल्टी दिशा में बहने की अनुमति दे देता है। इसे ही जेनर डायोड कहा जाता है। प्रतिरोध, प्रतिघात, प्रतिबाधा में अंतर। प्रतिरोध, प्रतिघात, प्रतिबाधा में अंतर इस प्रकार है। देखिए, यह दृष्ट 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 धारा या प्रत्यावर्ती धारा के मार्ग में चालक द्वारा क्या होता है, डाले गए अवरोध को ही प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, ये तो हो गया प्रतिरोध। अब देखिए प्रतिघात, प्रत्यावर्ती धारा में प्रेरक कुंडली या संधारित्र द्वारा डाले गए अवरोध को क्या कहते हैं, प्रतिघात कहते हैं। अब देखिए प्रतिबाधा, प्रति प्रत्यावर्ती धारा के मार्ग में प्रतिरोधक, प्रेरक कुंडली और संधारित्र तीनों संधारित्र तीनों या किन्हीं दो के द्वारा डाले गए अवरोध को प्रतिबाधा कहते हैं। यह आवृत्ति पर निर्भर नहीं करता, यह आवृत्ति पर निर्भर करती है, यह आवृत्ति पर निर्भर करती है। इसे आर द्वारा सूचित करते हैं, इसे एक्स द्वारा सूचित करते हैं, इसे जेड द्वारा सूचित करते हैं। हो गया। तो बस यहाँ तक ले मेरा 118 क्वेश्चन हमने आपको कराया। 118 क्वेश्चन, ये शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है ना, और यहीं पे हमारा एंड होता है। इतना ही आप तैयारी करके जाइए और अच्छी तरह से अपने एग्जाम में स्कोर कर, करेंगे एकदम आप निश्चित ही आशा है मुझे कि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। जितना आपको लिखना होता है उतना एकदम लड़ना ही है, एकदम विश्वास के साथ जाइए इसको तैयार करके। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।